जितना डरोगे लोग उतना ही डराएंगे, जितना डरोगे लोग उतना ही डराएंगे, हिम्मत करोगे तो बड़े बड़े भी सर झुकाएंगे। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल ऑपरेशन विजय में। दोस्तों मैं हूं अखिलेश यादव। जैसा कि एडवांस मैथ में हम लोग पढ़ रहे हैं mensuration, mensuration को दो पार्टों में बांट के पढ़ते हैं। एक होता है टू डी, दूसरा होता है दोस्तों थ्री डी। टू डी होता है एक, एक होता है थ्री डी। टू डी के अंतर्गत आता है दोस्तों त्रिभुज, आयत, वर्ग, फिर उसके बाद आता है वृत्त, फिर चतुर्भुज, चतुर्भुज, फिर उसके बाद आता है अर्धवृत्त। अब इसमें थ्री डी में क्या आता है दोस्तों, घन, घनाभ, बेलन, शंकु, गोला, खोखला गोला, खोखला बेलन, ये सब आता है थ्री डी के अंतर्गत। लेकिन हम लोग पढ़ क्या रहे हैं दोस्तों, टू डी, जिसे कहते हैं टू डायमेंशन, जिसमें आकृति का सिर्फ जो है लंबाई चौड़ाई और दी हुई आकृति का क्षेत्रफल निकालते हैं। और इसमें क्या करते हैं, लंबाई चौड़ाई के साथ साथ ऊंचाई भी ज्ञात करते हैं और दी हुई आकृति का आयतन निकालते हैं। क्लियर हो गया थ्री डी क्या होता है, टू डी क्या होता है। अब हम लोग टू डी में पढ़ रहे हैं दोस्तों, क्या आज का टॉपिक है दोस्तों, अर्धवृत्त, जिसके पहले, इसके पहले जो है वृत्त जो है समाप्त हो चुका है। जितने भी इससे क्वेश्चन बन सकते थे हमने एक एक क्वेश्चन को समाप्त किया है। अगर नहीं देखे तो उसका जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके जरूर देखिएगा। ठीक, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जो आज का टॉपिक है दोस्तों, अर्धवृत्त, अर्धवृत्त जिसे कहते हैं हम लोग Semi circle, Semi circle. ठीक, अब देखिए होता क्या है, वृत्त तो जानते हैं ना, ये एक गोला, ठीक, ये है वृत्त। अगर हम इसको बीचों बीच से आधे पर से काट दे, काट दे तो यही कहलाएगा, इतना अगर हम हटा दे, इतना रहे तो यही कहलाएगा अर्धवृत्त। अब इसमें समझिए दोस्तों त्रिज्या क्या होती है। अगर ये वृत्त है दोस्तों तो इसका केंद्र भी होगा, केंद्र कहाँ होगा, एकदम बीचों बीच। किसी भी वस्तु का केंद्र कहाँ होता है, उसके एकदम बीचों बीच में होता है ना, मध्य में होता है। मध्य का अर्थ ये होगा कि कोई भी वस्तु जहाँ पर संतुलित अवस्था में एकदम अस्थायी हो जाए वही उसका केंद्र कहलाता है।
तो जैसे ये मार्कर है, इसका केंद्र जहाँ पे ये अस्थाई हो जाएगा, इस तरह टिक जाएगा, यही इसका यहाँ पे केंद्र होगा। उसी तरह इस इस सर्कल का ये केंद्र है। केंद्र से ये परिधि दोस्तों, केंद्र से परिधि तक की दूरी को त्रिज्या कहते हैं, जिसे आर से डिनोट करते हैं। इतनी दू, दूरी को त्रिज्या कहते हैं और इधर भी इतना दूरी है सेम, तो इसको भी त्रिज्या कहेंगे। क्लियर हो गया। अगर हम टोटल अगर मिला दें तो ये कितना होगा, तो इसे कहते हैं दोस्तों व्यास, अंग्रेजी में कहते हैं क्या, डायगोनल। क्लियर हो गया। अगर हम इसको यहीं से मिटा दें तो ये कहलाएगा दोस्तों आपका अर्धवृत्त, यही है आपका अर्धवृत्त। और ये त्रिज्या हो गई, और ये टोटल अगर यहाँ से बात बात करें तो ये जो है व्यास कहलाएगा। ठीक, अब इसमें आपको पढ़ना क्या होता है, इसमें आपको चाप की लंबाई, अब चाप की लंबाई क्या होगा मास्टर, तो देखिए यहाँ पे अगर गोलाय प्रकार का नोक रख के अगर हम यहाँ से इस तरह यहाँ से ये जो मिला रहे हैं, यही इस, ये इसकी चाप है, तो ये इसकी लंबाई होगी। ये ज्ञात करना होगा आपको, परिमाप ज्ञात करना होगा। इसमें देखिए वृत्त अगर रहे न चाप की लंबाई आपको ज्ञात करना होगा न परिमाप, उसमें सिर्फ परिधि निकालनी होती है। लेकिन इसमें आपको ये चाप की लंबाई मतलब ये पूरी लंबाई निकालनी होगी और इसमें परिमाप भी आता है। परिमाप क्या होता है दोस्तों, ये इतनी लंबाई निकाल के ये भी लंबाई उसमें जोड़ देंगे तो वह कहलाएगा परिमाप। क्लियर हो गया परिमाप क्या होता है और जो है चाप की लंबाई क्या होता है। देखिए सूत्र क्या बनते हैं, चाप की लंबाई पहले ये वाला यल, यल की दूरी निकाल लें, चाप की लंबाई बराबर क्या होता है, अगर ये पूरा बना रहे, अगर इस तरह वृत्त बना रहे दोस्तों तो परिधि क्या होती है, वृत्त की परिधि होती है दोस्तों टू पाई आर होता है। ठीक, और जब इतना आधा अगर इतना मिटा दिए हैं, सिर्फ इतना आधा है तो इसका आधा कर देंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों पाई आर. चाप की लंबाई हो गई पाई आर. अगर ये पूरा रहता तो टू पाई आर रहता, लेकिन जब ये आधा है तो सिर्फ इतनी दूरी कहलाएगी पाई आर. क्लियर हो गया। ये तो चाप की लंबाई। अब हमने कहा इसमें एक अलग से आपको पढ़ना पड़ता है परिमाप, परिमाप जिसे कहते हैं पेरीमीटर। देखिए परिमाप में ये तो चाप की लंबाई रहेगी पाई आर प्लस, और ये भी दूरी रहेगी, ये कितनी है आर इतना आर इतना, टोटल जोड़ेंगे तो टू आर हो जाएगा। क्लियर हो गया। तो परिमाप बराबर टू आर. अब इसमें क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर क्या होगा, ये बीच वाला, देखिए वृत्त का क्षेत्रफल होता है दोस्तों पाई आर स्क्वायर. जब ये अर्धवृत्त है तो इसका आधा कर देंगे इसी क्षेत्रफल का, यानी कि pi r square by two, pi r square by two. ये हो गया जो है अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, और ये आपका परिमाप हो गया, ये चाप की लंबाई।
क्लियर हो गया कि अर्धवृत्त क्या होता है। अब इसमें एक होता है दोस्तों त्रिज्यखंड। क्या होता है? त्रिज्यखंड। अब त्रिज्यखंड क्या होता है मास्टर? त्रिज्या द्वारा कटा हुआ भाग ही कहलाता है त्रिज्यखंड। देखिएगा कैसे, ये जैसे एक वृत्त है, यहाँ पे देखिए ये वृत्त है, ठीक। हमने कहा कि त्रिज्या द्वारा कटा हुआ भाग ही त्रिज्यखंड कहलाता है। त्रिज्या क्या होती है? केंद्र से परिधि तक की दूरी को त्रिज्या कहते हैं। ये आर हो गया, और यहाँ से ये भी मिलाएंगे तो ये भी त्रिज्या कहलाएगी, ठीक। तो ये इतना द्वारा जो कटा है दोस्तों, ये वाला भाग, ये इतना अगर हम काट के निकाल दें तो यही कहलाएगा त्रिज्यखंड। देखिए कैसे निकाल रहे हैं, ये देखिए, ये अगर हम काट के यही चीज़ है ना, सेम है कि नहीं, इतना अगर हम ये यहाँ पे रख दें निकाल के काट के, तो ये इस स्मॉल are, ये त्रिज्या हो गया। ये चाप की लंबाई एल हो गई, ठीक। ये तो छोटा हो गया दोस्तों, जब इसको काट के निकाल देंगे तो ये बड़ा वाला वृत्त बनेगा कैसे? देखिए इस कुछ इस कुछ इस तरह बनेगा, देखिएगा ये आपका इस तरह बनेगा कि नहीं। ये चीज़ें अगर काट के निकाल के यहाँ पे रख दें तो ये जो बाकी शेष बचेगा इस तरह बनेगा, कहेंगे बिल्कुल बनेगा मास्टर। तो ये भी त्रिज्या आर हो जाएगी, ये केंद्र है। तो ये चाप की लंबाई एल है, ये बड़े वृत्त की चाप की लंबाई है, ये छोटे वृत्त की चाप की लंबाई है। तो इसमें आपको निकालना होगा, ये चाप की लंबाई का सूत्र पता रहना चाहिए, परिमाप आपको निकालना पड़ेगा और इसका क्षेत्रफल। तो देखिए एक एक करके समझते हैं। अगर दोस्तों ये अगर ये बन रहा है तो ये क्या बन रहा है, यहाँ पे एक मान लीजिए ये थीटा डिग्री है, ये कोण नहीं है, मतलब ये डिसाइड नहीं है कि कितने डिग्री का कोण बन रहा है। तो मान लीजिए थीटा, तो यहाँ पर भी इसका ये बाहर वाला थीटा हो गया और इसके ये अंदर वाला निकाले हैं तो ये अंदर वाला थीटा। अब इसमें हमको क्या निकालना है, पहले तो चाप की लंबाई, चाप की लंबाई बराबर, ये छोटे वाले के लिए भी यही सूत्र होगा, बड़े वाले के लिए भी यही सूत्र होगा। क्या होगा, टू पाई आर थीटा बटे में तीन सौ साठ। टू पाई आर तो होता है वृत्त की परिधि, और ये जो थीटा होता है जो बीच में कोण बन रहा है दोस्तों ये वाला, यही थीटा बटे में तीन सौ साठ कर देंगे तो ये चाप की लंबाई, ये दूरी पता चल जाएगी। अब इसमें आपको निकालना होता है परिमाप, परिमाप। अब परिमाप क्या होता है दोस्तों, किसी भी वस्तु का परिमाप निकालने का अर्थ ये होता है कि टोटल जितनी भी इसकी दूरी है सबका योग कर दीजिए। जैसे ये पूरा इतना इसका ले लेंगे और ये भी दोनों योग कर देंगे तो इसका इस जो है त्रिज्यखंड का जो है परिमाप निकल आ जाएगा, जिसे त्रिज्यखंड को अंग्रेजी में कहते हैं दोस्तों सेक्टर ऑफ सर्कल।
<coughs> सॉरी, तो परिमाप बराबर देखिए टू पाई आर थीटा बटे में तीन सौ साठ प्लस, अब ये दोनों त्रिज्याएं जोड़ देंगे तो टू आर हो गया, ठीक। परिमाप पता चल गया। अब इसमें क्षेत्रफल, ये बीच वाला क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर होता है दोस्तों पाई आर स्क्वायर, ये वृत्त का क्षेत्रफल होता है, इसी में थीटा बटे में 360 कर देंगे तो इस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल पता चल जाएगा। आपको पता चल गया चाप की लंबाई क्या होती है, परिमाप क्या होता है, क्षेत्रफल क्या होता है। यही सबसे मेन इंपॉर्टेंट है mensuration में कि आप इसकी थ्योरी अगर कायदे से समझ गए तो ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा जो आप नहीं लगा पाएंगे। तो ये पूरा जो त्रिज्यखंड का समझ लिए और जो अर्धवृत्त का समझ लिए। तो अब, अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चनों पे। देखिए कुछ सेकंडों में आप क्वेश्चनों का आंसर देंगे। ये दोस्तों आपके सामने कितना ज़बरदस्त क्वेश्चन है, क्या दिया है, एक अर्धवृत्त के आकार का खेत है जिसका व्यास 21 मीटर है। इस खेत में पाँच रुपया प्रति मीटर की दर से तार का घेरा लगवाने में का, का खर्च कितना आएगा, ये आपसे पूछा है। पहले इसका स्ट्रक्चर समझ लीजिए, उसके बाद क्वेश्चन लगाना आसान हो जाएगा। देखिए एक अर्धवृत्ताकार खेत है, ठीक, ये इस ये दिया है, ये अर्धवृत्ताकार का खेत है। इसका व्यास, व्यास किसे कहेंगे, ये टोटल दूरी का है व्यास। तो अगर हमें यहाँ पे त्रिज्या की ज़रूरत है तो आर बराबर कितना होगा, इक्कीस बटे में दो होगा। क्यों? क्योंकि टोटल दूरी का त्रिज्या जो है आधा होता है, तो व्यास का आधा कर देंगे तो त्रिज्या निकल के आ जाएगी। अब ये एक चीज़ बताइए दोस्तों, जो तार लगाएगा, तार कहाँ पे लगाएगा व्यक्ति, इसके इस खेत के बाउंड्री पर लगाएगा कि बीच में लगाएगा? जब भी घेरा बनाएगा मेरे भाई तो ये देखिए इसके बाउंड्री पर लगाएगा ना, तो इस तरह लगाएगा। तो ये टोटल बाउंड्री घेरने में कौन सा सूत्र लगेगा, कहेंगे गुरुजी परिमाप इसका निकालेंगे। तो अर्धवृत्त का परिमाप बराबर, परिमाप बराबर क्या होता है, पाई आर. तो ये दूरी हो जाती है, ये दूरी हो जाती है दोस्तों प्लस टू आर. तो यहाँ से अगर हम आर को कॉमन कर लें तो पाई प्लस टू हो गया होगा ना। तो ये देखिए आर का मान कितना है, इक्कीस बटे में दो। अब पाई का मान आप जानते हैं बाईस बटे में सात, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, और ये दो। अब देखिए इक्कीस बटे इक्कीस बटे में दो गुणे सात दूना चौदह, और चौदह बाईस जोड़ेंगे कितना आएगा दोस्तों, छत्तीस, छत्तीस बटे में सात। अब ये काटेंगे सात त्रिका इक्कीस, और ये अट्ठारह बार में कट गया, तो ये कितना आ गया, अट्ठारह तिहाई चौवन मीटर तार पूरा लगेगा। तो यहाँ पे कहा है कि एक मीटर जो है, एक मीटर तार लगवाने में पाँच रुपया, तो चौवन मीटर तार लगवाने में कितना रुपया। डायरेक्ट लिख दीजिए टोटल खर्च बराबर, टोटल खर्च बराबर चौवन गुणे पाँच। एक जानते हैं ना, अगर एक कलम का दाम पाँच रुपया तो चौवन कलम का दाम कितना भैया, चौवन गुणे पाँच कर दीजिए तो सीधा सीधा आ जाएगा पाँच चौके बीस, पाँच पच्चे पच्चीस, दो सत्ताईस, दो सौ सत्तर रुपया आ गया टोटल खर्च अगर टोटल बाउंड्री से इसको घेरेगा। समझ में आया ये क्वेश्चन क्या पूछ रहा था? चलते हैं अगले क्वेश्चन पे हम लोग। देखिए दोस्तों आपके सामने बहुत ही ज़बरदस्त और आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, तो ध्यानपूर्वक समझना। देखिए बहुत बार पूछा जाता है ऐसा क्वेश्चन, आप रीजनिंग में भी पढ़ेंगे तो ये क्वेश्चन आपको मिलेगा। एक घड़ी में मिनट की सुई की लंबाई जो है चौदह सेंटीमीटर है, तो इस सुई द्वारा 20 मिनट में कितना चाप बनेगा, वही चाप की लंबाई पूछा है। देखिए एक घड़ी है, घड़ी इसी प्रकार होती है ना, इसमें बड़ी वाली सुई यहाँ से 20 से ये बड़ी वाली सुई जो है इसकी लंबाई जो है आपको पता है कि ये वृत्ताकार है तो केंद्र से यहाँ तक की दूरी को त्रिज्या कहते हैं, तो यही दूरी दिया है चौदह सेंटीमीटर। मतलब इस घड़ी की क्या कहा, इस सुई की लंबाई जो है आर बराबर चौदह सेंटीमीटर। क्लियर हुआ? कह रहा है कि 20 मिनट, तो मान लीजिए यहाँ पे है तो 20 मिनट में ये सुई यहाँ पे आ गई, इतना चीज़ समझ गए। तो 20 मिनट में ये सुई यहाँ पे आ गई, तभी तो इसकी लंबाई तो इतनी ही रहेगी चौदह सेंटीमीटर। तो यही आपसे दूरी पूछा है चाप की लंबाई। अब आपको ये पता होना चाहिए चाप की लंबाई में ये थीटा कितना बड़ा बना रहा है, ये कोण। तो यहाँ से एक चीज़ बताइए, चाप की लंबाई बराबर चाप की लंबाई बराबर ये दूरी बराबर आपको हमने अभी बताया था, ये त्रिज्यखंड है, त्रिज्या द्वारा कटा हुआ भाग है कि नहीं। तो त्रिज्यखंड का चाप की लंबाई क्या होता है, टू पाई आर थीटा बटे में तीन सौ साठ, एकदम सिंपल सा। एक चीज़ बताइए दोस्तों, ये थीटा मान दिया नहीं है आपको, कहीं डिग्री दिख रहा है, तो यहाँ से आपको एक चीज़ पता होना चाहिए, एक मिनट में कोई भी सुई जो है, एक मिनट में जो है मिनट वाली सुई कितने डिग्री का एंगल बनाती है, छः डिग्री का। ये याद रहे, ये चीज़ें आपको याद रहे। एक मिनट में बड़ी वाली सुई यानी मिनट वाली सुई छः डिग्री का एंगल बनाती है। तो यहाँ पे कहा है बीस मिनट, तो एक मिनट बराबर छः डिग्री के, तो बीस मिनट बराबर कितने के, बीस छक्का एक सौ बीस, एक सौ बीस डिग्री, यानी थीटा का मान पता चल गया एक सौ बीस डिग्री। अब यहाँ पे मान रख दीजिए टू इंटू यहाँ पे, तो पाई का मान कितना है बाईस बटे में सात होता है, गुणे त्रिज्या का मान, ये वाला त्रिज्या का मान कितना है चौदह, गुणे थीटा का मान अभी आपने निकाला 120 डिग्री बटे में 360। अब ये कट गया बारह तिहाई छत्तीस, ये सात दूना चौदह, यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा दोस्तों अट्ठासी बटे में तीन आएगा कि नहीं, दो दूना चार, चार का बाईस में मल्टीप्लाई करेंगे तो अट्ठासी और ये बटे में तीन। अब इसको डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, दो तीन दूना छः, तीन नवा सत्ताईस दशमलव तीन तरीका नौ, तीन तरीका नौ मीटर, यानी उनतीस दशमलव तीन तीन मीटर ये चाँप की लंबाई पता चल गई। समझ में आ गया? ये सिर्फ आपको चाँप की लंबाई पूछा था तो ये सूत्र रखें। अगर यहीं पे आपसे पूछ देता कि इसका परिमाप बताइए तो यहीं पे प्लस टू आर कर देते तो इसका परिमाप निकल आता। अगर इसका क्षेत्रफल पूछ देता आपसे तो पाई आर स्क्वायर थीटा बटे में 360 करते देते दोस्तों तो बीच का क्षेत्रफल पता चल जाता। चाहे अगर आपको थ्योरी पता है जितना हमने अभी बताया है, चाहे जो भी पूछे आपसे, हर एक क्वेश्चन का आप आंसर बहुत आसानी से देंगे। ठीक, तो आई होप कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी दोस्तों। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। कैसी लगी वीडियो कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगे तो दोस्तों के बीच में शेयर करिएगा और लाइक करिएगा। ठीक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। जय हिंद।